दोस्तों, विष्णु प्रभाकर Gaon Wale Reporter का आप सभी को नमस्कार है। एक जून की तारीख यानी सातवें चरण का आखिरी चरण का मतदान अब कंप्लीट हो गया। अब सबकी निगाहें टकटकी लगाई हैं कि चार तारीख को मतगणना होगा, रिजल्ट होगा, तो कौन उनका जनप्रतिनिधि बनेगा, कौन उनका सांसद बनेगा और कौन देश का प्रधानमंत्री बनेगा। अब शाम के समय से ही जो है चौक चौराहों पे चर्चा चालू है कि किसको ज़्यादा वोट मिला है और किसको कम मिला है। आप सबकी तमाम टेंशन को दूर करने के लिए Gaon Wale Reporter जिन जिन जगहों पे खास खबर किया है, यहाँ का exit poll हम आपको बता देंगे। और उम्मीद है खबर जिस तरीके से ग्राउंड पे किए हैं उस हिसाब से, लोगों के ओपिनियन के हिसाब से आपको एक exit poll बताएंगे, शायद यह बिल्कुल सटीक हो। तो शुरुआत करते हैं जनपद कुशीनगर से। इस वीडियो में कुशीनगर का राजनीतिक टेम्परेचर क्या है, कौन पार्टियां जीत रही हैं, इन्हीं सब मुद्दों पर बात करेंगे। लेकिन उसके पहले चुनाव में क्या हुआ, चुनाव के शुरुआत से जैसे ही प्रत्याशी यानी कि कैंडिडेट का टिकट का घोषणा हुआ उसके बाद का क्या माहौल है, इन्हीं सब मुद्दों पे बात करेंगे। तो कुशीनगर से एनडीए के प्रत्याशी यानी भाजपा के प्रत्याशी हैं विजय दुबे, जो मौजूदा सांसद भी हैं, पाँच साल का कार्यकाल कंप्लीट कर चुके हैं और दूसरी बार बीजेपी ने विश्वास जताते हुए उनको कैंडिडेट बनाया है। वहीं इंडी गठबंधन से अजय प्रताप सिंह और पिंटू सिंह सैथवार हैं और बसपा से शुभ नारायण चौहान हैं और तमाम छोटे-छोटे दलों से और भी बहुत सारी पार्टी के लोग हैं। एक बड़ा नाम और भी है आरएसएसपी, राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी, shvami Prasad Maurya की पार्टी है और अपने पार्टी से खुद पहली बार उम्मीदवार बने हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य के आने के बाद कहीं ना कहीं कुशीनगर के राजनीतिक माहौल में एक बड़ा उलटफेर तो हुआ है, क्योंकि स्वामी प्रसाद मौर्य एक ऐसा नाम है, वह जहाँ जाते हैं चर्चाएं शुरू हो जाती हैं, कभी उनके मंचों पे भाषण को लेकर तो कभी उनके विवादित बयानों को लेकर। तो सभी प्रत्याशियों का नाम हमने आप सबको बता दिया, लेकिन खासकर टक्कर इन तीन लोग का चर्चा में नाम ज़्यादा है। पहला नाम विजय दुबे, दूसरा अजय प्रताप सिंह, पिंटू सिंह सैथवार और तीसरा स्वामी प्रसाद मौर्य। अजय प्रताप सिंह देवरिया जिले के रहने वाले हैं, जन्मेजय सिंह जो पूर्व विधायक उनके पुत्र हैं। समाजवादी पार्टी ने जातिगत समीकरण को देखते हुए पिंटू सिंह सैथवार को उम्मीदवार बनाया है, क्योंकि पूर्व के दिनों की हम बात करें तो पूर्वांचल में एक दल का गठन हुआ सैथवार मल महासभा, और उसके बाद पूर्वांचल में सैथवार बिरादरी के लोग और कुर्मी पटेल मल बिरादरी के लोग यह अपनी राजनीति में भागीदारी की बात करने लगे। यह बात लखनऊ तक पहुंची तो अखिलेश यादव ने पिंटू सिंह सैथवार को उम्मीदवार बना दिया।
अब लड़ाई की हम बात करें तो यहाँ बहुजन समाज पार्टी के जो प्रत्याशी हैं शुभ नारायण चौहान, सीधे सीधे बता दूं वो इस पूरे मैच से बाहर हैं। अब स्वामी प्रसाद मौर्य की बात करते हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य ने चुनाव बहुत शानदार लड़ा, शानदार लड़ा माने एक नई पार्टी का गठन करके कुल मिलाकर यह कह सकते हैं कि निर्दलीय के तौर पे ही लोग उनको जानेंगे, क्योंकि राष्ट्रीय स्वदेशी समाज पार्टी का इससे पहले कोई नाम सुना नहीं था। और स्वामी प्रसाद मौर्य को एक बड़ा अनुभव है, पडरौना से कई बार के विधायक रहे हैं, मंत्री रहे हैं और यहाँ के लोगों से लगाव भी रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं उनका विवादित बयान, हिंदू विरोधी नारे उनके लिए खतरनाक साबित हो गया इस पूरे चुनाव में। लेकिन वैसे इस चुनाव की अगर बात करें तो स्वामी प्रसाद मौर्य इस पूरे लोकसभा चुनाव में इस तरीके का कोई बयान नहीं दिए। इवन आपको बता दूं कि जिस दिन स्वामी प्रसाद मौर्य नामांकन करने के लिए जिला कलेक्ट्रेट पहुंचे, उस दिन बाकायदा लंबा टीका मार के गए थे, तो इसकी चर्चा भी लोग करने लगे कि कल तलक जो हिंदू विरोधी नारे बोलते थे, आज बड़े पुजारी बन के जो है टीका मार के पहुंचे हैं नामांकन में। खैर, ये राजनीति है, चर्चाएं होती हैं, कभी अच्छा कभी बुरा। स्वामी प्रसाद मौर्य चुनाव बड़ा शानदार लड़े इसलिए कि देखिए दलित वोटरों को साधने का निशाना सबसे सटीक कोई किया है इस कुशीनगर के लोकसभा में तो स्वामी प्रसाद मौर्य ने किया है। बहुजन समाज पार्टी से शुभ नारायण चौहान उम्मीदवार तो हैं, लेकिन अगर बहुजन के यंगेस्टर वोटर जो हैं, खास करके जो युवा वोटर है, जो थोड़ा सा सामाजिकता को जानता है, वह सारा वोट, यंगेस्टर की मैं बात कर रहा हूँ, वह लगभग वोट जो है चालीस पचास परसेंट वोट जो है वो स्वामी प्रसाद मौर्य की तरफ कन्वर्ट हुआ है। उसके पीछे का कारण बताते हैं, क्योंकि बहुजन वोटरों का तो ये ग्राउंड है, लेकिन बहुजन समाज पार्टी का कोई बड़ा नेता या खुद बसपा सुप्रीमो मायावती या कोई भी बड़ा नेता कुशीनगर में कोई प्रकार का जो है राजनीतिक कैंपेनिंग, रैली, जनसभा नहीं किया। इसका लाभ लेते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य ने चंद्रशेखर रावण, चंद्रशेखर आजाद रावण को कुशीनगर के अलग अलग क्षेत्रों में कैंपेनिंग बना दिया। और रावण के आने के बाद, यानी कि चंद्रशेखर के आने के बाद युवाओं में एक अलग उत्साह दिखा। तो युवाओं में जो यंगेस्टर का वोट है वो स्वामी प्रसाद मौर्य लगभग काटने में तीस चालीस परसेंट सफल हुए हैं। वहीं कुशवाहा वर्ग की बात करें तो एक तरफ से भाजपा की तरफ से केशव प्रसाद मौर्य कुशीनगर के दो तीन स्थानों पर कैंपेनिंग करें, लेकिन उससे कोई खास प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि कुशवाहा वोटरों में स्वामी प्रसाद मौर्य की एक सटीक पैठ है। और कहीं ना कहीं यह भी सच है कि कुशवाहा जो वोटर है वो स्वामी प्रसाद मौर्य को अपना नेता मानता है। तो स्वामी प्रसाद मौर्य को लगभग पचास परसेंट से ज़्यादा कुशवाहों का वोट मिला है। दस बीस परसेंट उसमें से भाजपा भी पा रही है और अन्य दल को भी मिल रहा है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा कुशवाहा समाज को वोट मिल रहा है वह स्वामी प्रसाद मौर्य को मिल रहा है।
अब हम बात करते हैं अजय प्रताप सिंह उर्फ पिंटू सिंह सैथवार। पिंटू सिंह सैथवार बड़ा किस्मत के धनी आदमी हैं। इनका राजनीतिक बैकग्राउंड और इनकी राजनीतिक काबिलियत बस इतनी है कि ये जन्मेजय सिंह के पुत्र हैं, बाकी इनके अंदर और कोई क्वालिटी नहीं है, न कि मंचों पे भाषण देना, न कि मीडिया से बातचीत कर लेना, माइक देखते ही ये खुद जो है भागते फिरते रहते हैं। लेकिन किस्मत इनके साथ है, इनके समाज के लोग इनका साथ दे रहे हैं, यानी कि सैथवार समाज के लोग जो है ठीक ठाक मतदान इनको कर रहे हैं, अच्छी संख्या में मतदान कर रहे हैं। अजय प्रताप सिंह जो हैं मंचों पे कहीं भाषण देते पूरे चुनाव में नज़र नहीं आए, लेकिन जिस दिन अखिलेश यादव जी का आगमन हुआ था उस दिन अजय प्रताप सिंह भाषण दिए और भाषणों में जिक्र किए कि, कि मुझे जो है आप सब सांसद बनाइए, मेरे पिताजी की दिली इच्छा है, और ज़्यादा कुछ नहीं बोल पाए और अपनी बात नहीं रख पाते हैं वोटर के बीच में, जनता के बीच में अजय प्रताप सिंह। इसका कहीं ना कहीं उनको खामियाजा भी भुगतना पड़ेगा इस चुनाव में। लेकिन कहीं ना कहीं किस्मत के धनी इसलिए हैं कि सैथवार समाज के तमाम संगठन इनके साथ लगा है, तमाम वोटर जो हैं इनके साथ लगा है। बीजेपी के भी कुछ वोटर की हम बात करें तो कैंडिडेट से नाराज़गी है कहीं कहीं गांव में, और नाराज़गी का कारण ये है कि पूर्व में जो है विजय दुबे यहाँ पाँच साल से सांसद रहे, तो उनके लोग अपने हिसाब से जो है आ, राजनीति किए हैं गांव में। और गांव की राजनीति में क्या होता है आप सबको पता है, थाना, तहसील, फौजदारी, मार पीट, मुकदमा। तो मुकदमा कभी किसी अच्छे आदमी पे भी लिखा जाता है और कभी गलत आदमी पे भी लिखा जाता है, और कभी-कभी बिल्कुल जो है जिस व्यक्ति से ताल्लुक ही नहीं उस मामले से उसके ऊपर भी लिख दिया जाता है। यानी कि राजनीति राजनीति ऐसी हुई कि जो विजय दुबे के आसपास के रहने वाले लोग विजय दुबे का नाम लेकर थानों में, तहसीलों में अपनी एक वर्चस्व बढ़ाए और अपने हिसाब से गांव की राजनीति किए, किसी के ऊपर मुकदमा लिखवाए तो किसी के ऊपर कुछ हुए। इसका भी हर्जाना भाजपा के सांसद विजय दुबे को भुगतना पड़ा है। नहीं तो दूसरी तरफ भाजपा के जो कैंडिडेट हैं वह आ, बयान दे रहे हैं कि अब की बार जो है आठ लाख पार, यानी तमाम चौक चौराहे पर चर्चा हो रही है कि चार लाख मत से जीतेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि वोटरों में कहीं ना कहीं ग्राउंड स्तर पे, गांव स्तर पे जो सांसद जी के करीबी लोग हैं, जो थाने तहसील में जो है अपना एक जलवा टाइट करते हैं, कहीं ना कहीं उनके वजह से विजय दुबे का जो है मार्जिन वोट में गिरावट आई है। यह बात एकदम सटीक है। ये कुशीनगर के अलग-अलग गांव की मैं स्थिति बता रहा हूँ, विधानसभाओं की स्थिति बता रहा हूँ, क्योंकि आ, कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग, क्या होता है कि जब आप किसी एक पक्ष की पैरवी करते हैं तो दूसरा पक्ष नाराज़ होता है। और इस पूरे पाँच साल में जो विजय दुबे के खास लोग रहे हैं वह यही गलती की है, एक पक्ष की पैरवी की है, किसी पक्ष पे कार्रवाई हुई है तो दूसरा पक्ष उससे नाराज़ हुआ है, तो कुछ वोटर कटे हैं। लेकिन अब लड़ाई की बात कर लेते हैं, जीत और हार की बात कर लेते हैं। तो बता दें कुशीनगर में सीधी लड़ाई है भाजपा और इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी अजय प्रताप सिंह और पिंटू सैथवार से। पिंटू सिंह सैथवार चुनाव बहुत सॉलिड लड़ रहे हैं, बिना बोले जो है इनके वोट में इजाफा हुआ है। अक्सर जो है अगर हम कुशीनगर की राजनीति की बात करें तो चाहे 2014 की बात करें, 2019 की बात करें, 2014 में राजेश पांडे और गुड्डू पांडे सांसद है, 2019 में विजय दुबे थे, उसके पूर्व की बात करें तो आरपीएन सिंह थे, कांग्रेस से थे, अब वो अभी भाजपा में है। एक तरफ जो है सैंथवार वोटर पर सबका निशाना है, कौन जीतेगा, कौन खींचेगा, कौन हारेगा। लेकिन हम पूरा ज़िला कवर किए हैं। इसमें जो है खास करके कुशीनगर विधानसभा में बीजेपी बड़ी प्लस रहेगी। फिर पडरौना विधानसभा में 60 और 50 वाला हिसाब किताब, अगर 60 परसेंट वोट भाजपा को मिल रहा है तो 50 परसेंट वहाँ सपा को भी मिल रहा है। स्वामी प्रसाद मौर्य भी पा रहे हैं। रामकोला में भी, भी जो है बीजेपी प्लस है। हाटा में जो है सपा गठबंधन के प्रत्याशी को बढ़िया वोट मिला है, माने आसपास की दोनों का वोट है। अब चार पांच विधानसभाओं के बाद हम बात कर लेते हैं जीत और हार की। तो भाजपा के लोग एक तरफ कर रहे हैं अब की बार आठ लाख पार, तो वहीं इंडिया गठबंधन के लोग कर रहे हैं कि अब की बार दो लाख से वोटों से हम जीत रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, भाजपा ने आचार संहिता के पहले, चुनाव के पहले ही एक बड़ा कैंपेनिंग किया, उसको सबसे ज़्यादा लाभ भाजपा के प्रत्याशियों को मिल रहा है। विकसित भारत यात्रा करके गांव-गांव में चौपाल कार्यक्रम हुआ था और ख़ास करके जो सरकार की योजनाएं हैं वो महिलाओं के लिए है, चाहे आवास की बात कर लीजिए, चाहे शौचालय की बात कर लीजिए, चाहे मनरेगा की बात कर लीजिए या फिर राशन की बात कर लीजिए। और भाजपा ने इस पूरे कार्यक्रम की मार्केटिंग स्ट्रेटजी बहुत ही शानदार बनाया, क्योंकि जब विकसित भारत यात्रा चल रहा था तो भाजपा गांव-गांव में चौपाल लगा के खास करके महिलाओं से मिलना, उनको जो सरकार के द्वारा योजनाओं का लाभ मिला उसका प्रचार प्रसार कराना और किसी का बच्चा हुआ है तो उसकी गोद भराई करना, अन्नप्राशन करना, तमाम इस तरीके की योजना कहीं ना कहीं महिलाओं में जो है एक अलग तरीके का फीलिंग भर दिया है। और तमाम गठबंधन के प्रत्याशियों की हम बात करें तो वह पुरुष वर्ग तो एक तरफ भाजपा से नाराज़ दिखा है, कुशीनगर की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन महिलाओं में जो है आ, कहीं ना कहीं मोदी मैजिक अभी भी कमाल कर रहा है। और कमाल ऐसा कर रहा है, चाहे राम मंदिर की बात करें, क्योंकि अगर हम धर्म और धार्मिकता की बात कर रहे हैं तो पुरुषों के मुताबिक जो है ना आ, महिलाएं जो हैं ज़्यादा धार्मिक होती हैं। कुशीनगर में पुरुष वर्ग कहीं कहीं विधानसभाओं में, गांव में बीजेपी कैंडिडेट से नाराज़ है, बीजेपी से नाराज़ है, लेकिन महिलाओं को इस राजनीति से मतलब नहीं है। उनके जहन में दो तीन चीज़ें खास चल रही है, एक तो राशन, दूसरा आवास और तीसरा राम मंदिर। इसका बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा। और कुल मिला के हम बता दें कि कुशीनगर में जीत और हार का आंकड़ा पचपन हज़ार से लेके लगभग एक लाख अड़तालीस अड़तालीस हज़ार का रहेगा। और आप यह मान लीजिए कि यहाँ से जो है बीजेपी के प्रत्याशी विजय कुमार दुबे चुनाव जीत गए हैं। मतगणना चार तारीख होगा, बहुत सारी बातें स्पष्ट होगी, लेकिन जो मैं कुशीनगर के अलग अलग गांव में कैंपेनिंग किया हूँ, लोगों से मिला हूँ, चुनाव कवर किया हूँ, ग्राउंड कवर किया हूँ, उस हिसाब से बता रहा हूँ कि बीजेपी का वोट परसेंटेज कम तो हुआ है, लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य ने बीजेपी को फ़ायदा भी दिया है। यहाँ की लड़ाई हम बता दें सीधे पिंटू सिंह सैथवार और विजय कुमार दुबे थे और अंततः यह जान लीजिए कि कुशीनगर की सीट आ, कम से कम जो है पैंतालीस हज़ार से लेके एक लाख अड़तालीस हज़ार के बीच में यह सीट बीजेपी की निकलती हुई दिख रही है। पहले स्थान पे विजय दुबे होंगे और दूसरे स्थान पे जो है अजय प्रताप सिंह उर्फ पिंटू सिंह सैथवार होंगे और तीसरे स्थान पे स्वामी प्रसाद मौर्य होंगे। तो ये कुल मिलाकर कुशीनगर का समीकरण है, क्योंकि अजय प्रताप सिंह का वोट परसेंटेज तो बढ़ा है, भाजपा की मार्जिन कम हुई है, लेकिन आ, उस स्पीड से जो है अजय प्रताप सिंह विजय दुबे को जो है दबोच नहीं पाए हैं राजनीतिक पारी खेलते में। और यहाँ दिख रहा है कि विजय दुबे लगभग पैंतालीस हज़ार से लेके एक लाख अड़तालीस हज़ार के बीच में हार जीत का फासला रहेगा, यानी कि कम से कम पैंतालीस हज़ार वोटों से विजय दुबे जीतेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख अड़तालीस हज़ार के आसपास का जीत और मार्जिन का आंकड़ा होगा। तो कुशीनगर की सीट विजय दुबे यानी बीजेपी के खाते में जाती हुई दिख रही है, लेकिन लड़ाई बड़ी आ, मुश्किल रही। अजय प्रताप सिंह ने भी शानदार चुनाव लड़े और सबसे शानदार चुनाव स्वामी प्रसाद मौर्य लड़े कि बिना कोई बड़ी पार्टी होते हुए जो है सबके वोटरों में जो है सेध मारने की कोशिश की है, कहीं कहीं कामयाब भी हुए हैं। जैसे कि दलित वोटर में चंद्रशेखर के आने के बाद यंगेस्टर में जो है कहीं ना कहीं स्वामी प्रसाद मौर्य के लिए जो है वोट बढ़ा है और कुशवाहा वर्ग में ठीक ठाक वोट पाएंगे स्वामी प्रसाद मौर्य। वहीं अजय प्रताप सिंह भी सैथवार बिरादरी का अच्छा वोट पाएंगे, माइनॉरिटी का अच्छा वोट पाएंगे, यादव वर्ग का अच्छा वोट पाएंगे। लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य, मैं फिर कह रहा हूं कि अगर बीजेपी का नुकसान किए हैं तो बीजेपी का जाते जाते बीस पच्चीस हज़ार वोटों का फ़ायदा कर दिए हैं। और इसीलिए मैं कह रहा हूं बीजेपी यहां पे कम से कम अंतर से भी चुनाव जीतेगी तो वो आंकड़ा कम से कम पैंतालीस हज़ार का होगा और ज़्यादा से ज़्यादा जो है एक लाख अड़तालीस हज़ार के अंदर का होगा। इस पूरे वीडियो पे आप क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी Gaon Wale Reporter विष्णु प्रभाकर का आप सभी को नमस्कार। कुशीनगर, देवरिया, महाराजगंज, गोरखपुर, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, डुमरियागंज, इन तमाम लोकसभाओं का हम अपडेट देंगे हर वीडियो में एक एक लोकसभा का। इस वीडियो में कुशीनगर का अपडेट रहा और कुशीनगर का अपडेट एक बार फिर बता दूं, पैंतालीस हज़ार से लेके एक लाख अड़तालीस हज़ार के बीच में विजय दुबे यहाँ से चुनाव जीतेंगे, यानी कि कम से कम अंतर से भी जीतते हैं तो कम से कम पैंतालीस हज़ार वोट से, और ज़्यादा से ज़्यादा अंतर जीतते हैं तो कम से कम एक लाख सैंतालीस और अड़तालीस हज़ार वोट से। इस पूरे वीडियो पे आप क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी Gaon Wale Reporter विष्णु प्रभाकर का आप सभी को नमस्कार।